हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो भाइयों, आप लोगों को पता होगा कि 1 जनवरी से आईयूसी चार्ज को ख़त्म कर दिया गया है ट्राई की तरफ से। तो जियो ने काफ़ी बदलाव किए हैं अपने रिचार्जेस में। तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि आप दस रुपये में वन जी बी डेटा कैसे ले सकते हो। तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देखिएगा अगर आपको भी डेटा की ज़रूरत रहती है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं अपने नंबर का डेटा दिखाने वाला हूं, मेरे नंबर पे कितना डेटा पड़ा हुआ है। तो मैं यहां पे माई जियो एप्लीकेशन को ओपन करूंगा, यहां पे आपको दिखाऊंगा कि मेरे में कितना डेटा पड़ा हुआ है। तो उसके लिए मुझ-, मुझको जाना पड़ेगा यहाँ पे गो टू टेलीकॉम सेक्शन पे, इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में मैं यहाँ पे आप देख सकते हो आठ सौ सत्रह एम बी जो कि पड़ा हुआ है। और नीचे आपको मैं दिखाने वाला हूँ जो कि डेटा वाउचर। तो यहाँ पर आपको जाना है, वाउचर यहाँ पर लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में तो आप यहाँ पे लोडिंग का प्रोसेस लेगा, थोड़ा वेट करना है। वेट करने के बाद में यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे हमारे क्वांटिटी जो है 26 क्वांटिटी पड़ी हुई, यानी दोस्तों छब्बीस जी बी डेटा मेरे पे पड़ा हुआ है। तो दोस्तों ये मैंने कैसे मिला है, तो दोस्तों मैं आप सभी लोगों को आपको बता देना चाहता हूँ। जैसे कि दोस्तों ये 1 जनवरी से पहले के जो भी मैंने रिचार्ज किए हैं दस दस रुपये या बीस बीस रुपये के, वो यहाँ पे डेटा शो कर रहा है। अब मैं आपको बताऊँगा कि आप दस रुपये में एक जी बी डेटा कैसे ले सकते हो, डेटा कैसे ले सकते हो। आपको पता होगा 1 जनवरी से यहाँ पे जो कि जियो की तरफ से अब यहाँ पे आपको दस रुपये का जैसे ही आप रिचार्ज करते होगे तो उसमें आपको सात रुपये कुछ समथिंग पैसे मिलता होगा। और आपको जो Data Vaucher है, जो वन जी बी का डेटा अगर आपने दस रुपये डलाते थे पहले, तो आपको यहाँ पे एक जी बी का डेटा और सात रुपये कुछ पैसे मिलता था। बीस रुपये आप डलाते थे चौदह रुपये और दो जी बी का Data Vaucher भी आपको मिलता था। बट यहाँ पे 1 जनवरी से आईयूसी को ख़त्म करने के बाद में अब यहाँ पे जो एक्स्ट्रा डेटा जो आपको फ्री में डेटा मिलता था, टॉक टाइम आप जो भी रिचार्ज कराते थे तो उस पर जो डेटा मिलता था अब यहाँ पे नहीं दे रहा है। अब दोस्तों कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके अकाउंट में मैं आपको बताऊं, मेरे अकाउंट में यहाँ पे कितना बैलेंस पड़ा हुआ है जो कि आप देख सकते हो। मेरा यहाँ पे मैंने इस पे 3 से 4 रिचार्ज प्लान कर लिए हैं, इतना बैलेंस इसमें पड़ा हुआ था, लगभग तीन से चार सौ रुपये यहाँ पे पड़ा हुआ था। अब मैं आपको बताऊंगा जो आपका ये बैलेंस है इसमें आपके काफ़ी सारा बैलेंस पड़ा हुआ है, तो आप इस बैलेंस से डेटा बैलेंस में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो, यानी दोस्तों इस बैलेंस को आप डेटा कैसे ले सकते हो इस बैलेंस से। तो उसके लिए आपको जाना है, यहाँ पे लिखा हुआ है रिचार्ज पे, रिचार्ज पे आपको क्लिक करना है। रिचार्ज पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। दोस्तों आपको यहाँ पे इस तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा जो कि यहाँ पे फोर जी Data Vaucher, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों फिर आपको यहाँ पे नीचे क्लिक करना है फोर जी Data Vaucher, इस पे आपको क्लिक करने के बाद में अब मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ, यहाँ पे आप ग्यारह रुपये, इक्कीस रुपये, इक्यावन रुपये, एक सौ एक रुपये। अब मैं आपको बताऊँगा अगर आप ग्यारह रुपये का रिचार्ज करोगे तो आपको आठ सौ एम बी डेटा मिलेगा और यहाँ पे आप जैसे कि इक्कीस रुपये का यहाँ पे रिचार्ज करोगे तो आपको दो जी बी डेटा मिलेगा। तो आप समझ सकते हो कि दस रुपये का वन जी बी डेटा बन रहा है। तो हम यहाँ पे इक्कीस रुपये का रिचार्ज करेंगे और जो हमारे इस टॉक टाइम बैलेंस पड़ा हुआ है इससे हम इसको पे करेंगे। ये बैलेंस कटता है कि नहीं कटता है, तो हम बाय नाउ पे यहाँ पे क्लिक करते हैं। बाय नाउ पे यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये रिडायरेक्ट हो जाएगा पेमेंट मोड पे। यहाँ पे हो चुका है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यूज your account balance. तो यहाँ पे मेरा चवालीस रुपये था, तो मैं इसमें से इसको कटवा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं इसको पे नाउ पे क्लिक करता हूँ। पे नाउ पे जैसे ही मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हो सक्सेसफुली यहाँ पे मुझको दो जी बी का डेटा मिल चुका है, जो कि दोस्तों दस रुपये पर जी बी यहाँ पे पड़ा हुआ है। तो दोस्तों इसको बैक आकर मैं आपको दिखा देता हूँ। मेरे बैलेंस में मेरा बैलेंस चवालीस रुपये कुछ था, तो इसको मैं रिफ़्रेश पहले कर देता हूँ। तो रिफ़्रेश करने के बाद में दोस्तों मैं इसको फिर इधर आता हूँ, तो आप यहाँ पे देख सकते हो तेईस रुपये कुछ रह गया है, ठीक है। तो ये दो जी बी डेटा ये कहाँ गया है, तो उसके लिए मुझको जाना पड़ेगा। यहाँ पे आपको करंट प्लान पे प्रीपेड इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आप यहाँ पे अपना जो भी डेटा है वो देख पाओगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इक्कीस रुपये का अभी अभी मैंने अपने मेन बैलेंस से ये Data Vaucher ख़रीदे हैं। तो आप देख सकते हो जो कि दो जी बी डेटा और ये उनतीस जनवरी तक वैलिड है। जो आपकी जो प्लान की वैलिडिटी होगी वही आपके डेटा की वैलिडिटी होगी, जो आप यहाँ पे देख सकते हो। जब आपका प्लान एक्सपायर होगा तो आपका ये डेटा भी एक्सपायर होगा, चाहे आप इसको यूज कर पाएँ या ना कर पाएँ। तो दोस्तों आप इसी तरीके से डेटा आप ले सकते हो। तो अगर आपके मेन अकाउंट में बैलेंस पड़ा हुआ है, जो टॉक टाइम बैलेंस पड़ा हुआ है, तो आप उससे अपना डेटा रिचार्ज कर सकते हो। दोस्तों आपके में जितना भी जितना बैलेंस हो वो आप अपने तरीके से कर सकते हो। तो आपको दस रुपये में वन जी बी डेटा यहाँ से आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों पसंद आई हो तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिएगा। Bye bye.